दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, tulsi comics की शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Nikhatoo thug। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को हम शुरू करते हैं। बात बहुत पुरानी है, ना जाने कब की। धौलपुर गांव में रामानंद और श्यामानंद नाम के दो भाई रहते थे। दोनों ही पहले दर्जे के आलसी थे। हे राम, तूने हमारी किस्मत में ये निखट्टू क्यों लिखे थे? भगवान, आखिर हमने तेरा क्या बिगाड़ा था जो तूने हमारे कर्म में ऐसे पति लिखे? ये कुछ काम धाम करते नहीं, बस सारा दिन चरपाई ही तोड़ते रहते हैं या कौड़ियाँ खेलते रहते हैं। रामानंद और श्यामानंद के कानों में पत्नियों के ये व्यंग बाण घुसते ही नहीं थे। कर्मों की गति न्यारी, कैसी लिखी मुरारी। एक दिन जब सोना और चंदा का सब्र का बांध तोड़ गया तो कान खोलकर सुन लो, इस घर में अब चूल्हा तभी जलेगा जब तुम हमारी हथेली पर लाकर कुछ धन रखोगे, चाहे तुम कहीं चोरी करो, डाका डालो या लूट मार करो। जिस भी तरीके से हो सके हमें धन लाकर दो। खाली हाथ बहुत दिनों तक तुम्हारे घर का चूल्हा फूक लिया। भाग्यवान, इस समय पेट में बड़े ही जोर जोर से चूहे कूद रहे हैं। इस समय तो खाना दे दो, खाना खाकर इस विषय पे सोचा जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। हमने जो कह दिया सो कह दिया, हमारी बात पत्थर की लकीर समझना तुम। ओह, लगता है श्यामानंद आज यहाँ अपनी दाल गलने वाली नहीं है। चल बाहर चल। दोनों चुपचाप बाहर निकल आए। अब भैया श्यामानंद, आज आज तुम्हारी और मेरी पत्नी ने हम दोनों को खूब खरी खोटी सुनाई है। आखिर हम में भी गैरत है। उन उन दोनों ने हमारी गैरत को ललकारा है। हम उन्हें उसका मुंह तोड़ जवाब देकर ही रहेंगे। यानी हम काम की तलाश में नगर जाएंगे, वहां से कुछ धन कमाकर ही अब वापस घर लौटेंगे। मतलब हम आज नगर जा रहे हैं। हाँ श्यामानंद, हम आज और इसी समय नगर जा रहे हैं। तो चलो भैया, मैं तुम्हारे साथ हूँ। दोनों उसी समय नगर की ओर चल पड़े। लंबा सफर तय कर जब वे नगर में पहुंचे, भैया भूख के मारे मेरा बुरा हाल है। श्यामानंद ये क्यों भूल जाता है कि हम खाली जेब हैं। भैया काश इस समय हमारे पास जेब में थोड़ा धन होता होता तब ना तभी। ओह, लगता है कोई मुसलमान मर गया है। मरहूम के रिश्तेदार उसे दफ उसे दफनाने कब्रिस्तान ले जा रहे हैं शायद।
जब जनाजा उनके समीप से गुजरा, श्यामानंद इस जनाजे को देखकर अकस्मात ही मेरे दिमाग में धन कमाने की एक योजना आई है। जरा बताओ तो भैया, वो योजना क्या है? ये मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। आ चल, पहले इस जनाजे में शामिल होकर मरने वाले के बारे में लोगों से कुछ जानकारी हासिल कर लें। चलो भैया। दोनों उठे और जनाजे की भीड़ में शामिल हो गए। किसका जनाजा है ये भाई? नहीं जानते? अरे मिर्जा असलम बेग को कौन नहीं जानता इस नगर में। मिर्जा असलम बेग? अरे वही मिर्जा नगर के दक्षिण में जिसकी बड़ी हवेली है। असलम बेग तो इस नगर के शान थे, सूखे मेवे के प्रसिद्ध व्यापारी थे मिर्जा असलम बेग। सूखे मेवे के प्रसिद्ध व्यापारी थे मिर्जा असलम बेग। ओह, तुम उन मिर्जा असलम बेग की बात कर रहे हो? क्या उनका इंतकाल हो गया है? हाँ, ये उन्हीं का जनाजा है। तब तक वे लोग कब्रिस्तान में प्रवेश कर चुके थे। मुस्लिम रीति रिवाजों के अनुसार मिर्जा असलम बेग का बेग को सुपुर्द खाक खाक किया गया। तत्पश्चात अब भैया, अब हमें इन लोगों के साथ चलकर मिर्जा असलम बेग की हवेली देखनी है। दोनों ने ऐसा ही किया। यही है मिर्जा असलम बेग की हवेली। हवेली से कुछ दूर जाने पर श्यामानंद तो इसी समय कब्रिस्तान जाकर मिर्जा असलम बेग की ताजी खुदी कब्र में घुस जा। ये तुम क्या कह रहे हो भैया? हाँ श्यामानंद, मेरी योजना का ही एक अंग है ये। पर भैया मुझे अपनी यो, मुझे अपनी योजना का कोई सिर पैर तो समझाओ जरा। तब श्यामानंद ने तब रामानंद ने श्यामानंद को अपनी योजना बताई। ओ भैया, योजना तो आपने बड़ी ही अच्छी बनाई है, तो जा जाकर वैसा ही कर जैसा मैंने तुझसे कहा है। श्यामानंद उसी समय कब्रिस्तान की ओर चल दिया। कब्रिस्तान में जाकर खट वो क, वो कब्र की करवट में इस तरह छिप गया जिससे उसे सांस लेने में ताज सांस लेने के लिए ताज़ी हवा मिल सके। उधर दूसरी ओर मैं लुट गया, बर्बाद हो गया। अरे मिर्जा असलम बेग, तुम तो मुझे जीते जी मार गए। तुम कौन हो भाई? इस तरह हमारे अब्बा जान का नाम क्यों अनाप शनाप बक रहे हो? अरे भाई, इसमें मेरा मेरा भला क्या कसूर? मेरी जगह तुम होते तो ऐसे ही सिर पीटते। आखिर बात क्या है, कुछ बताओ तो सही। तो सुनो बरखुदार, तुम्हारे मरहूम अब्बा जान मेरे कर्जदार थे। कर्जदार? हाँ, कर्जदार। आज से एक साल पहले उन्होंने मुझसे पचास स्वर्ण मुद्राएं मेवे के व्यापार के लिए ये कहकर उधार ली थी कि व्यापार में मुनाफा होने पर वे ब्याज समेत मेरी सारी स्वर्ण मुद्राएं वापस लौटा देंगे।
तब से ये समय आ गया, पर मिर्जा ने मेरी मुद्राएं वापस नहीं लौटाई। जब तक वे जिंदा थे स्वर्ण मुद्राएं मिलने की आशा थी, पर अब जब मिर्जा ही नहीं रहे तो मेरी मुद्रा मेरी मुद्राएं तो मुझे वापस मिलने से रही। अब तुम ही बताओ, दुखी ना हो तो क्या करूं? अब दुखी ना हो, यदि हमारे अब्बा जान ने तुमसे कभी कर्जा लिया होगा तो उन्होंने अपने खाते में इस बात को अवश्य कहीं दर्ज किया होगा। मैं अभी उनके तमाम बही खाते देखता हूँ। यदि आपकी बात सच हुई तो मैं अपने पिता का सारा कर्जा तुम्हें अदा कर दूंगा। खुदा तुम जैसे नेक बेटे को लंबी उम्र दे। आमिर उसी समय बही खाता देखने में जुट गया। बहुत खोजबीन करने के पश्चात बही खाते में तो कहीं भी आपके द्वारा दिए गए कर्जे का जिक्र दर्ज नहीं है। ओह, यहाँ भी मेरी किस्मत मुझे दगा दे गई। रामानंद मायूस हो उठा। तभी, बेटा क्यों ना हम कब्रिस्तान जाकर मिर्जा असलम बेग से इस बारे में पूछ लें। ये आप क्या कह रहे हैं चचा जान, भला कब्र में सोए अब्बा जान मरहूम क्या बताएंगे? ऐसी बात नहीं है बेटे, कभी कभी कब्र भी बोल पड़ती है। मैंने तो ऐसा कभी नहीं सुना। तुमने अनहोनी का नाम तो सुना होगा, वही अनहोनी कभी कभी हो जाया करती है। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा है। तो ऐसा करते हैं, तुम मेरे साथ कब्रिस्तान चल, अपने पिता अपने पिता से मेरे द्वारा दिए गए कर्ज के बारे में मालूम करो। यदि कब्र में से तुम्हारे अब्बा ने बोलकर मेरी बात को सही बता दिया तो तुम मेरा कर्ज अदा कर देना। यदि कब्र में से तुम्हारे मरहूम अब्बा की आवाज़ नहीं आई तो मैं मैं सब्र कर कलेजे पर पत्थर रख लूँगा और कर, कर्ज में दी गई पचास स्वर्ण मुद्राओं को बिल्कुल भूल जाऊंगा। बेटा आमिर, ये जनाब ठीक कह रहे हैं, कब्रिस्तान हम भी चलते हैं तुम्हारे साथ। तब सभी लोग कब्रिस्तान की ओर चल पड़े। कब्रिस्तान पहुंचकर, मैं आ गया हूँ मिर्जा असलम बेग, भैया आ गए हैं। कब्र के पास पहुंचकर, अब्बा जान, क्या तुमने कभी इन महाशय से पचास स्वर्ण मुद्राएं कर्ज में ली थी? अगले ही पल, बेटा आमिर, यह शख्स जो तुम्हारे पास खड़ा है, आज से एक साल पूर्व मैंने इससे वास्तव में ही पचास स्वर्ण मुद्राएं उधार ली थी। ओह बेटा, तुम इनकी वो पचास स्वर्ण मुद्राएं ब्याज सहित इन्हें वापस कर देना, नहीं तो मैं जन्नत में जाने के बजाय दोजख की आग में जलता रहूंगा हमेशा। अब्बा जान, आप फिक्र ना करें, मैं आपका कर्ज अदा कर दूंगा, पर आपकी आवाज़ को क्या हुआ, ये भर्रा क्यों रही है? बेटा, मरे और जिंदा में यही तो फ़र्क होता है, मरकर मेरी आवाज़ भी बदल गई है। ओह, तो ये बात है। चचा जान, आप मेरे साथ हवेली चलिए, वहाँ मैं आपका कर्ज अदा कर दूंगा। चलो बरखुरदार, हवेली पहुँचने पर लीजिए चचा जान, ब्याज सहित आपकी स्वर्ण मुद्राएं। खुदा मरहूम मिर्जा को जन्नत बकस कर खुदा मरहूम मिर्जा को जन्नत बख्शे, मरकर भी उसने अपनी नेकी नहीं छोड़ी। स्वर्ण मुद्राओं का कलश ले वो खुशी खुशी कब्रिस्तान पहुंचा। ले श्यामानंद, आज हम दोनों ने भी जीवन में पहली कमाई कर ली। पहली कमाई या पहली ठगाई, अब तो जो चाहे समझ ले। सबसे पहले उन्होंने एक स्वर्ण मुद्रा से अपने लिए अच्छा सा भोजन खरीदा और तत्पश्चात, भैया अब हमें घर लौटना चाहिए। तो ठीक कह रहा है श्यामानंद, अब हमारी जेब खाली नहीं भरी हुई है, इसलिए अब हमें हमारी पत्नियां घर में घुसने से नहीं रोकेंगी। दोनों अपने गांव की ओर चल पड़े। रात होते ही वे पराल गांव के बाहर जा पहुंचे। भैया, दिन भर की भाग दौड़ी के कारण मेरा तो शरीर बुरी तरह टूट रहा है, क्यों ना आज की रात यहीं इसी पेड़ के ऊपर बिताई जाए। श्यामानंद, थका हुआ तो मैं भी हूँ। ठीक है ठीक है, पहले मैं मुद्राओं के इस घड़े को कहीं छिपाने का प्रबंध कर लूँ। रामानंद ने सामने वाले एक खेत में एक गड्ढा खोदा और बस अब सारी रात ये मुद्राएं यहाँ सुरक्षित रहेगी। सुबह होने पर हम यहाँ से ये कलश निकाल ही लेंगे। अब दोनों पेड़ पर चढ़कर उसकी एक मोटी डाल पर लेट गए। थके हारे दोनों थे ही, सो लेटते ही उन्हें गहरी नींद आ गई। उधर दूसरी ओर पराल गांव के किसान मंगतू की आंखों से नींद कोसों दूर थी। आज ना जाने मुझे नींद क्यों नहीं आ रही है। बहुत करवटें बदलने एवं कोशिश करने के बाद भी जब उसे नींद नहीं आई, जब नींद आ ही नहीं रही है तो क्यों ना मैं खेत की ओर चलूँ। जुताई का जो काम मुझे कल दिन में करना है उसे आज रात ही क्यों ना कर लूँ। उसने घर को बाहर से ताला लगाया और हल बैल ले अपने खेत की ओर चल दिया। वो खेत मंगतू का ही था, जिस खेत में रामानंद ने अपना स्वर्ण मुद्राओं का कलश दबा था। उस खेत पर पहुंच मंगतू उसे जोतने में लग गया। मंगतू था एक गरीब किसान, थोड़ी जमीन में खेती करता और संतोष से रहता था। मेहनत से उसे जितना जितना प्यार था, लालच से उतना ही चिढ़ता था वो। उसने थोड़ी ही देर में काफ़ी खेत जोत लिया था, तभी खन, अरे ये कैसी आवाज़ है? उसने हल रोककर जब उस स्थान पर खुदाई की, कलश इसके अंदर क्या हो सकता है? जब उसने कलश के मुंह से मुंह पर से कपड़ा हटाया, ओह, इतनी सारी स्वर्ण मुद्राएं। उसने कलश के मुंह को पूर्ववत बंद किया और उसे खेत के किनारे पर रख पुनः जुताई के कार्य में जुट गया। सुबह घर लौटते समय कलश को घर ले जाऊंगा। भोर के समय जुताई का कार्य पूरा कर जब वो अपने घर की ओर चला तो कलश को वहीं रखा भूल गया। जब वो घर पहुंचा, धनिया उठ, तो सोई पड़ी हुई है और मैं अपने खेत भी जोत आया।
आंखें मलती धनिया उठी, क्या कह रहे हो तुम, कब खेत जोताए? रात में। रात में और कब? और हाँ सुन, एक मज़ेदार बात बताता हूँ तुझे। खेत जोतते समय मुझे खेत में दबा एक कलश मिला था। कलश? क्या था उस कलश में? स्वर्ण मुद्राओं से भरा हुआ था वो कलश। धनिया, कहाँ है वो कलश? उसे मैंने खेत के किनारे पर रख दिया था। घर आते समय उसे साथ लाना याद ही नहीं रहा। तुम भी कैसे भुलक्कड़ आदमी हो जी, सोने और मिट्टी में कोई फर्क ही नहीं समझते। इतना कीमती कलश इस तरह खेत में ही रखा छोड़ा है। चलो अभी चलकर देखते हैं, अगर वो कलश अभी भी वहां रखा मिल गया तो हमारी बड़ी ही किस्मत होगी। दोनों उसी समय खेत की ओर चल दिए। दूसरी ओर रामानंद और श्यामानंद जाग चुके थे। चलो श्यामानंद, नीचे चलकर अपना कलश ले घर की ओर चले। हाँ भैया, भोर होने ही वाली है। जब वे पेड़ जब वे दोनों पेड़ से नीचे उतर आए, अरे रात ही रात में ये खेत कैसे जुत गया? भैया वो देखो, जो कलश हमने खेत में दबा था वो रहा। दोनों दौड़कर कलश के पास पहुंचे। शुक्र है किसी ने खोलकर इसे नहीं देखा। अगर कोई इसे खोलकर देखता तो इसे यहाँ छोड़कर तो इसे यहाँ छोड़कर जाता। श्यामानंद ने कलश उठाया और उन दोनों के वहां से जाने के कुछ देर बाद ही मंगतू और धनिया वहां पहुंचे। कलश तो अब यहाँ नहीं है धनिया, अब वो यहाँ कहाँ होगा? किसी की नज़र में आ गया होगा, वही उसे ले गया होगा। दोनों वापस घर लौट पड़े। तुम्हारी जरा सी असावधानी से हाथ आई लक्ष्मी निकल गई। धनिया देखो, इसमें इतना दुखी होने की क्या आवश्यकता है? वो हमारी मेहनत की कमाई तो थी नहीं। भगवान वो धन हमें नहीं किसी दूसरे को देना चाहता होगा। चलो अब उस बात को भूल जाओ। हाँ, अब भूलने के अलावा और कोई रास्ता भी तो नहीं है। दूसरी ओर रामानंद और श्यामानंद जब अपने गांव पहुंचे तो दोपहर हो गई थी। सोना और चंदा कलश की स्वर्ण मुद्राओं को देखेंगी तो खुशी से उछल पड़ेंगे श्यामानंद। और क्या भैया, जब ये घर पहुंचे, कहाँ चले गए थे तुम दोनों? पूरी रात घर से गायब रहे। सोना, हमसे तमीज से बात कर, कल तेरी बहुत बकबक सुनी थी हमने, आज नहीं सुनेंगे। ओह, बहुत बढ़ चढ़ कर बोल रहे हो, कहीं से कारू का खजाना तो हाथ नहीं लग गया? ऐसा ही समझ ले बस, इस कलश में कारू का खजाना ही तो कैद है। आखिर ऐसा क्या है इस कलश में, जरा मैं भी तो जानूं। क्या हो सकता है इस कलश में? हाँ आओ जरा इस कलश के नज़दीक आ जाओ। सोना और चंदा उत्सुकतावश कलश के समीप आ गई। अब मैं इस कलश का मुंह खोलता हूँ। जैसे ही रामानंद ने कलश का मुंह खोला, सर्प फुस, स्वर्ण मुद्राओं में स्वर्ण मुद्राओं के स्थान पर सर्प। अरे अरे, रामानंद ने झपट कर तुरंत ही कलश का मुंह फिर बांध दिया। यही था आप लोगों का कारू का खजाना। इन निखटुओं से और आशा भी क्या की जा सकती थी। ये तो हमारी मौत का सामान इस कलश में लेकर आए थे। वो तो गनीमत थी, वो तो गनीमत समझो कि सर्पों ने हमें नहीं डसा। सोना, तुम गलत समझ रही हो। तो सच क्या है? अब मैं तुम्हें कैसे समझाऊं सोना कि जब हम इस कलश को लेकर चले थे तो इसमें स्वर्ण मुद्राएं भरी थी। स्वर्ण मुद्राएं और तुम्हारे पास? अच्छी कहानी गढ़ लेते हो। दूसरी ओर चुपचाप इसी समय घर से निकल जाओ और कुछ कमा धमा कर ही घर में घुसने की हिम्मत करना। जाता हूँ भाग्यवान, मेरा कुर्ता तो छोड़ दो। चंदा ने झटके से कुर्ता छोड़ दिया। तुम बैल की तरह मुंह उठाए क्या देख रहे हो? तुम्हें भी घर से जाना होगा। तुम जैसे निखटुओं की इस घर में कोई जगह नहीं है। सोना, हम पर रहम करो। कुछ देर पहले ही तो थके थकाए हम लंबे सफर से वापस लौटे हैं और तो फिर हमें घर से निकाल रही हो। यही सजा है। तुम खाली जेब इन जहरीले सर्पों को घर लेकर लौटे ही क्यों? जाओ कुछ कमा कर लाओ, अब तभी तुम्हें इस घर में घुसने दिया जाएगा। ये कैसी मर्दमार औरतें हैं ये दोनों। कुछ देर बाद, अब क्या करें भैया, भाभी और चंदा ने तो हमें फिर घर से बाहर निकाल दिया। गलती हमसे ही हो गई थी। जब हमने ये देखा था कि कलश खेत में दबे होने के स्थान पर खेत के किनारे रखा हुआ है तो हमें तभी कलश का मुंह खोलकर स्वर्ण मुद्राओं की जांच करनी चाहिए थी। जिस किसान ने रात ही रात में वो खेत जोता था, सब किया सब किया धरा उसी का है। वो कलश की स्वर्ण मुद्राएं निकालकर अपने घर ले गया होगा और कलश में सर्पों को बंद कर गया होगा। आप ठीक कह रहे हैं भैया, बिल्कुल ऐसा ही हुआ होगा। हमें उस चालाक किसान को सबक सिखाना होगा। जो सर्प उसने हमारे लिए इस कलश में बंद किए थे, उन्हीं सर्पों के द्वारा उसे मजा चखाना होगा। लेकिन कैसे? तो चल मेरे साथ। दोनों उसी समय पराल गांव की ओर चल दिए। दोनों जब पराल गांव के समीप पहुंचे तो संध्या हो चुकी थी और मंगतू खेत में काम काम समाप्त कर चुका हो था। इसने ही रातों रात इस खेत को जोता होगा और यही कलश में से हमारी स्वर्ण मुद्राएं निकाल कर ले गया होगा। रामानंद ने चुपके से खेत की मेड़ पर उस कलश को रख दिया। आओ अब अब हम छिपकर जरा नज़ारा देखें। दोनों एक पेड़ के पीछे छुप गए। जब मंगतू मेड़ के समीप आया, ओह, ये तो वही कलश है। पहले हाथ पांव धो लूं तब मैं इस कलश को घर ले जाऊंगा। आज किसी भी सूरत में इसे यहाँ नहीं छोड़ूंगा। वो हाथ पांव धोने में जुट गया। वो कुछ भुलक्कड़ स्वभाव का था, जो हाथ पांव था जो हाथ पांव धो बिना कलश लिए अपने घर की ओर चल दिया। ये तो कलश यहीं छोड़कर चला गया भैया, कोई बात नहीं, अब हम इस कलश को इसके घर तक पहुंचाएंगे। अब कलश उठा। रामानंद और श्यामानंद मंगतू के पीछे थे। जब मंगतू घर पहुंचा, धनिया, मैंने कल तुझे जिस कलश के बारे में बताया था वो कलश आज मुझे खेत की मेड़ पर रखा मिला। अच्छा, कहाँ है वो कलश?
धनिया मेरा भुलक्कड़पन मुझे धोखा दे गया। खेत से चलते समय मैं आज फिर उस कलश को वहीं भूल गया। भाड़ में जाए तुम्हारा भुलक्कड़पन। फिर एक बार घर आती लक्ष्मी को लात मार आए। मैं अभी खेत पर जाकर उस कलश को ले आती हूँ। अब हमें इस कलश को चौखट पर रखकर यहाँ से दूर हट जाना चाहिए। किसान की पत्नी जब घर से बाहर निकलेगी तो उसकी दृष्टि चौखट पर रखे कलश पर निश्चय ही पड़ेगी। दोनों ने ऐसा ही किया। इधर जब धनिया द्वार पर आई, अरे ये कैसा कलश है? कहीं ये वही कलश तो नहीं है? वो उस कलश को उठाकर अंदर ले गई। ये कलश तुम्हें कहाँ मिला? इसे तो मैं खेत की मेट पर छोड़ आया था। बेकार की बातों में ना पड़ो और जल्दी से इसके मुंह को खोलो। अब मरेंगे ये दोनों। इसके मरने के बाद इनके घर में छिपा छिपा कर रखी स्वर्ण मुद्राएं हम निकाल लेंगे। जब मंगतू ने कलश का मुंह खोला, ओह स्वर्ण मुद्राएं अभी भी कलश में ही है। ये क्या, सर्प कहाँ गए और सर्पों के स्थान पर स्वर्ण मुद्राएं कहाँ से आ गईं? खन, जरूर ये किसान कोई जादूगर है। दोनों अंदर जा पहुंचे। किसान भाई, ये क्या माजरा है? हमने इस कलश का मुंह घर जाकर खोला तो इसमें से सर्प निकले और तुमने खोला तो इसमें से स्वर्ण मुद्राएं निकली, जबकि वास्तव में स्वर्ण मुद्राएं ही इस कलश में थी। तुम्हें इस कलश के बारे में कैसे पता चला? क्योंकि ये कलश हमारा ही था, इसे हमने ही तुम्हारे खेत में गाड़ा था। ओह, तो ये कलश तुम्हारा है। अच्छा ये बताओ कि तुम्हें ये स्वर्ण मुद्राएं कहाँ से मिली थी? यह सुनकर श्यामानंद और रामानंद अचकाकर एक दूसरे को देखने लगे। इसे ठगी के बारे में बताया बताएं या ना बताएं, कुछ सोचकर, हमने इस कलश की मुद्राएं एक मुस्लिम युवक से ठगी द्वारा हड़पी थी। ओह, तो ये चक्कर है। तब रामानंद ने विस्तार पूर्वक मंगतू को अपने द्वारा की गई ठगी को बताया। देखो भाइयों, चूंकि चूंकि तुमने एक दुखी आदमी से ठगी द्वारा इन स्वर्ण मुद्राओं को हड़पा था, इसलिए तुम्हें इसके स्थान पर सर्प दिखाई दिए। चूंकि मैंने मेहनत द्वारा खेत जोतते समय मुझे ये कलश मिला था, इसलिए मुझे सर्पों के स्थान पर स्वर्ण मुद्राएं ही दिखाई दी थी। इसमें ना कमाल मेरा है ना तुम्हारा हो। हाँ अवश्य हाँ इतना अवश्य है कि मेहनत की कमाई पर ही आदमी को भरोसा रखना चाहिए। ठगी चोरी के धन से कभी भी गुजारा नहीं चलता। शायद तुम ठीक कह रहे हो भैया, पर अब हम क्या करें? सबसे पहले तुम इन मुद्राओं को इनके असली मालिक के पास पहुंचा कर आओ। दोनों भाई उसी समय कलश को लेकर नगर पहुंचे। श्यामानंद तो इस कलश को लेकर अमीर के पास जा और जो जा, वो तुझे पहचानता है ना, इसलिए तेरा जाना ही वहाँ ठीक रहेगा। ठीक है भैया। कुछ देर बाद, तुम्हारे मरहूम अब्बा से मैंने पचास स्वर्ण मुद्राएं एक वर्ष पहले उधार दी थी, आज मैं उन्हें ब्याज सहित तुम्हें लौटाने आया हूँ। कलश आमिर को लौटाने के पश्चात, अब भैया अब हम मेहनत करेंगे, मजदूरी करेंगे, पर ठगी कभी किसी के साथ नहीं करेंगे।
दोनों ने ऐसा ही किया। दिन ढले, जब वे घर पहुंचे तो मजदूरी की कमाई उनके जेब में थी। और इसी के साथ ये कहानी यही समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं आपसे किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें ताकि जब मैं इसमें नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले।